नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका कन्या राशि। आपकी ताकत आपका स्वामी स्वयं बुध है और कन्या राशि सबसे बड़ी राशि है। आपके अंदर मैनेजमेंट के गुण बहुत ज़्यादा होते हैं और कहा जाए तो आप मैनेजमेंट के मास्टर होते हैं। कन्या राशि वाले बहुत ज़्यादा चालाक भी होते हैं और बोलने में भी तेज होते हैं। कठिन से कठिन समस्या को सुलझाने की खूबी आप में होती है। जो काम कोई नहीं कर सकता वो आप आसानी से कर देते हैं। हम बात कर रहे हैं आपके वैवाहिक जीवन, लव लाइफ, मित्र और शत्रु राशियाँ, साथ ही तमाम ऐसी समस्याएँ जिनका हल क्या हो। हम आप वीडियो के अंत तक बने रहें, हम उपाय भी बतलाते जाएँगे। अगर कोई परेशानी है तो आप खुद से ही सॉल्व कर सकते हैं। सबसे पहले बात करते हैं कन्या राशि वालों का विवाह। आमतौर पर उम्र के सत्ताईसवें, तीसवें और बत्तीसवें उम्र में विवाह होने की प्रबल संभावना होती है। इसके पहले या बाद में भी हो सकती है, पर ये जो तीन हमने एज बतलाया इसमें बहुत ज़्यादा चांसेस होते हैं। और मार्च, जुलाई और अगस्त के महीने में भी प्रबल संभावना बनती है इनके विवाह होने की। अगर किसी कारणवश विवाह में विलंब हो रहा हो तो हर बृहस्पतिवार को केले के पौधे की जड़ में हल्दी मिला हुआ जल अर्पित करें, यानी एक लोटा जल लें, उसमें एक चुटकी हल्दी डालकर अर्पित कीजिए। ऐसा करने से आपका विवाह जल्दी होगा। अब हम बात करते हैं, आमतौर पर आपका वैवाहिक जीवन शुरुआत में अच्छा नहीं होता, बिना वजह के डिप्रेशन पैदा होता है, आप अहंकारी हो जाते हैं। और आपका मित्र राशि है धनु राशि, मीन राशि और मिथुन राशि। इनसे विवाह करना आपके लिए अच्छा रहेगा। और आपके शत्रु राशि हैं मेष राशि, वृश्चिक राशि और सिंह राशि। आप इनसे विवाह करने से बचें। अगर आपका विवाह शत्रु राशि से हो गया है, वैवाहिक जीवन में तमाम तरह की परेशानियां हैं, तो ऐसे में इनको ठीक करने के लिए विष्णु सहस्त्र नाम का पाठ कीजिए। संभव हो तो रोज सुबह कीजिए, नहीं तो बृहस्पतिवार के दिन सुबह के समय जरूर कीजिए। ऐसा करने से वैवाहिक जीवन की तमाम परेशानियां दूर होगी। अब बात करते हैं आपके लव लाइफ की। कन्या राशि वालों का प्रेम विवाह करवाता है शनि और तोड़ता है मंगल। अगर प्रेम विवाह करना चाहते हैं फिर इसमें सफलता पाने के लिए शनि के मंत्र का जप करें या शनि चालीसा का पाठ कीजिए और हल्के नीले रंग का प्रयोग कीजिए। कपड़े, रुमाल कुछ भी पहन सकते हैं आप। और मंगलवार के दिन हनुमान जी को सिंदूर अर्पित कीजिए। अगर आप महिला हैं तो लाल पुष्प अर्पित कीजिए और इस दिन संभव हो तो नमक मत खाइए। अब बात करते हैं आपके लिए कौन से मित्र अक्षर हैं और कौन है शत्रु अक्षर। अक्षर इसलिए बता रहे हैं क्योंकि आप राशि नहीं भी किसी का जानते हैं तो नाम से आप जान सकते हैं कि वो आपको धोखा देगा या नहीं।
आपके मित्र अक्षर हैं जो शुभ हैं आपके लिए, वो है ग यानी जी ओ आर, ये विशेष शुभ होते हैं आपके लिए। और अशुभ अक्षर हैं एस और टी, ये दो नाम वालों से आप दूर रहिए, वो आपको धोखा दे सकते हैं। धन लाभ के लिए जीवन में खुशियों का आगमन हो, इसके लिए आर का प्रयोग करें, आपके लिए हमेशा फायदेमंद रहेगा। कन्या राशि वालों को धन के मामलों में धोखा मिलती है मेष राशि, वृश्चिक राशि और धनु राशि वालों से। इसलिए अगर आपको लग रहा है कि इनसे आपको धोखा मिल रहा है तो इनसे बचने के लिए रोज सवेरे हनुमान चालीसा का पाठ जरूर कीजिए। जीवन में स्थिरता लाने के लिए कुंभ राशि का एक दोस्त जरूर बनाइए ताकि आपके जीवन में स्थिरता आए और आपको वो मॉरल सपोर्ट देते रहे।
कन्या राशि वालों, आपके लिए आपके इष्ट देव कौन है, आपका शुभ रत्न कौन सा है, आपके लिए रुद्राक्ष कौन सा सही रहेगा। इसके अलावे वो एक यंत्र जो आपकी किस्मत को बदलने की ताकत रखता है, शुभ अक्षर जिसका साथ पाकर आपको लाइफ में पीछे मुड़कर देखने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी। चलिए हम शुरुआत से शुरू करते हैं दोस्तों। कन्या राशि पृथ्वी तत्व की राशि है और आपकी ताकत स्वामी स्वयं बुध हैं। कन्या राशि सबसे बड़ी राशि है। आपके अंदर मैनेजमेंट के गुण होते हैं या फिर मैनेजमेंट के आप मास्टर होते हैं, ऐसा भी कहा जा सकता है। कन्या राशि वाले चालाक और वाकपटु होते हैं। कठिन से कठिन समस्या को सुलझाने की खूबी आप में होती है। जो काम कोई नहीं कर सकता है वो कन्या राशि वाले करके दिखा देंगे बहुत ही आसानी से। समस्या से निजात दिला देते हैं, हल निकाल लेते हैं समस्या का। धन के मामलों में आप बहुत ज़्यादा भाग्यवान होते हैं। कन्या राशि वाले बहुत ज़्यादा स्वार्थी भी होते हैं। कन्या वाले अपना काम बनाने के लिए दूसरों को नुकसान भी पहुंचाने से नहीं हिचकते हैं। हालांकि ज़्यादा स्वार्थी होना आपको मुश्किल में डाल देगा। आप सलाह लेकर आपके लिए एक शुभ रत्न है जो ओपल या फिर हीरा पहने, इससे आपको लाभ होगा। साथ ही साथ आपको गायत्री मंत्र का जप भी करना चाहिए, इससे आपकी बुद्धि प्रबल होगी, प्रखर होगी, मजबूत होगी, गलत आदतों से बचाव होगा। दोस्तों, हम बात करते हैं आपके लिए शुभ यंत्र कौन सा है जो आपको कैरियर में ऊंचाइयों तक पहुंचाने में सहायता प्रदान करेगा या सहायक होगा। और ये यंत्र होगा सिक्स कोनों वाला कांसे पर बना हुआ बुध का अंक वाला यंत्र, यानी षटकोणीय आकार में होगा। बुध का अंक वाला यंत्र आपको हरे धागे में गले में धारण करना चाहिए बुधवार के दिन। ये जो आपके जीवन में उतार चढ़ाव है ना, उससे आपकी रक्षा होगी और कैरियर में आप बहुत ऊंचाइयों को छू सकेंगे।
दोस्तों, इसके साथ ही आप मान सम्मान की प्राप्ति के लिए लाल फल का दान या तो मंदिर में कीजिए या फिर गाय को खिला दें। साथ ही साथ तांबे का छल्ला दाएँ हाथ के मिडिल फिंगर में रविवार के सुबह धारण करें। दोस्तों, ये तो थी आपके यंत्र के इष्टदेव और आपका शुभ रत्न। साथ ही मान सम्मान की प्राप्ति के लिए आप क्या करें, हमने आपको बतलाया। उम्मीद है आपको हमारा वीडियो पसंद आ रहा होगा। दोस्तों, अब हम बतलाते हैं रुद्राक्ष। हालांकि रुद्राक्ष हर किसी को धारण करना चाहिए, लेकिन सभी राशियों के लिए अलग-अलग मुखी रुद्राक्ष धारण करने का विधान है। और आप कन्या राशि वालों के लिए चार मुखी रुद्राक्ष, जो कि ब्रह्मा का स्वरूप है, धारण करना बहुत अच्छा रहेगा। और ये रुद्राक्ष त्वचा की समस्या, वाणी के दोष के लिए बहुत फायदेमंद रहता है और ये कन्या राशि वालों के लिए बहुत अच्छा है, आप जरूर धारण कीजिए। दोस्तों, अब हम बात करते हैं उस चमत्कारिक अक्षर की जो आई आपके लाइफ को चेंज कर देगा, आपकी लाइफ में पॉजिटिव एनर्जी लाएगा। यानी कि वो शुभ अक्षर कन्या राशि वालों के लिए कौन से हैं? वो हैं ग, ओ और र, यानी कि जी ओ आर। ये तीन अक्षर विशेष शुभ होते हैं आपके लिए। दोस्तों, हमने आपको शुभ अक्षर तो बतला दिए, अब अशुभ अक्षर भी जानिए जिसका साथ आपको शुभ फल नहीं देगा, पतन की ओर ले जाएगा। और वो है अशुभ अक्षर स और त, यानी कि टी और एस। ये अक्षर आपके लिए शुभ नहीं होते हैं। आपको धन का लाभ के लिए, खुशियों के लिए र यानी कि आर का प्रयोग हमेशा करना चाहिए। आर नाम के व्यक्ति का साथ या किसी लोगों से आप जुड़े हैं, जिस आप बिजनेस करते हैं और उसका लोगो आर से स्टार्ट होता है, या फिर कोई भी चीज़ हो जहां आर से स्टार्ट हो, वो आपको फ़ायदे देगा।
और कन्या राशि बहुत ही खूबसूरत सी राशि है, साथ ही पृथ्वी तत्व की राशि है और बुध इनका स्वामी ग्रह है। कन्या राशि वाले बहुत अच्छे लेखक होते हैं और बहुत अच्छा बोलते भी हैं। कन्या राशि वाले में एक और गुण होता है, वो होता है कन्या वाले हमेशा सेवा करना और दूसरों को खुश रखना भी जानते हैं। साथ ही छोटी से छोटी जानकारी को भी ध्यान में रखते हैं और मानवता की गहरी समझ होती है उनमें। अगर हम कहें तो सबसे सचेत राशि में से एक है कन्या राशि। कोई भी अवसर छूट न जाए, ये हमेशा इनका ध्यान में होता है। और कन्या राशि वाले अक्सर बहुत नाजुक होते हैं, बहुत सावधानी भी रखते हैं।
अगर हम इनके प्यार की बात करें तो कन्या वाले बहुत वफादार होते हैं और अपने साथी के लिए बहुत समर्पित होते हैं, चाहे इनका वो लव लाइफ हो या लव रिलेशनशिप हो या फिर इनका वैवाहिक जीवन हो। हर जगह ये बहुत अच्छे साबित होते हैं और एक उत्कृष्ट प्रेमी भी बनते हैं। हालाँकि इन्हें प्यार दिखाना अच्छा नहीं लगता। हाँ, अकेले में जब होंगे तब इनका प्यार आप देख सकते हैं। शो अप करना इन्हें पसंद नहीं आता है प्यार का खासकर। और अगर हम दोस्ती, मित्रता और परिवार की बात करें तो कन्या राशि वाले को अगर आप मित्र बनाते हैं तो आपके लिए बहुत अच्छा है, क्योंकि ये बहुत अच्छे सलाहकार भी होते हैं और हर समस्या का समाधान निकालने में माहिर होते हैं। यानी आपकी समस्या का समाधान बहुत आसानी से कन्या राशि वाले निकाल देंगे और आपको अधिक समय भी देंगे और आपके लिए हमेशा ही एक अच्छा साथी साबित होंगे कन्या राशि वाले। कन्या वाले कभी भी किसी के सामने अपनी भावनात्मक बातें नहीं रखते हैं, चाहे वो इनके लव लाइफ की हो, वैवाहिक जीवन की हो, घरेलू बातें हो, ऑफिस की हो, कहीं की भी बातें हर किसी के सामने ये जल्दी खुलते नहीं हैं। और जब ये बताएँगे तो उनको लगेगा कि हाँ बताना चाहिए तभी बताएँगे। कन्या वालों को अगर हम करियर पैसा की बात करें तो हालाँकि कन्या वाले बहुत ही व्यवहारिक होते हैं और परिश्रमी होते हैं और समस्या की तह तक जाने में ये बहुत माहिर होते हैं। बेहतर और सुसंगठित जो होता है व्यवस्था ये करने वाले, अगर ये जॉब करते हैं तो वहाँ बहुत अच्छा करेंगे। अगर कोई काम किसी का नहीं बन रहा है तो कन्या राशि वालों को कह दें, ये आपका काम बनवा देंगे। कभी-कभी ऐसा भी देखा गया कि कन्या राशि वालों को कला से प्यार होता है, किताबों से प्यार होता है और संभव है कि वो डॉक्टर बन जाए, नर्स बन जाए, मनोवैज्ञानिक बन जाए, शिक्षक, लेखक और आलोचक भी बन सकते हैं, क्योंकि ये दिमाग के बहुत तेज होते हैं। कन्या राशि के वालों के पास अगर धन आ जाए तो ये खर्च करने में नहीं पीछे हटेंगे, क्योंकि धन खर्च करने में बहुत तेज होते हैं और सावधान भी रहते हैं। ऐसा नहीं कि सब उड़ा देंगे, लेकिन सावधान रहते हैं, बचत भी करते हैं और पैसे आने के पहले ये पहले से ही योजना बना लेते हैं कि कहाँ कहाँ खर्च करने हैं, क्या क्या शॉपिंग करनी है। इन्हें शॉपिंग करने में मज़ा आता है और खुद के लिए अच्छा खरीदना, अच्छा पहनना अच्छा लगता है। अगर हम बात करें कि कन्या राशि के आप पुरुषों को कैसे आकर्षित करें, अगर आप कन्या राशि के पुरुष को आकर्षित करना चाहती हैं तो आपको साफ सफाई और व्यवस्थित तरीके से रख, रहना होगा और साथ ही उनका सम्मान करना होगा, क्योंकि ये बहुत धीरे-धीरे खुलते हैं और एक रोमांटिक रिश्ते में प्रवेश करने के पहले ये अच्छी तरह से पहले आपको समझ लेंगे, फिर आपके रिश्ते में बंधेंगे।
इन्हें अक्सर लोगों से, समाज से, आलोचनाओं से डर लगता है, लेकिन अगर आप उन्हें आकर्षित करना चाहती हैं तो आपको उनके बात का जो एक बतंगड़ बनाने की आदत होती है कन्या राशि में, तो इनका इनका आदत पहले से डालना होगा। हर एक चीज़ को बहुत सूक्ष्मता से देखेंगे, इसका भी आदत डालना होगा। और कभी-कभी ये रूखे हो जाते हैं, इनको भी आपको इग्नोर करना होगा, तभी आप इनके दिल में शामिल हो पाएंगे। हालांकि कन्या वाले शांत दिखते हैं, शांत होते भी हैं, पर कभी-कभी सामने वालों को मूर्ख बना देते हैं बहुत आसानी से, आपको पता भी नहीं चल पाएगा। इनमें धैर्य भी बहुत होता है। कन्या वाले पुरुष को आकर्षित करने में आपको बहुत मेहनत करनी होगी और धैर्य का भी आपको इस्तेमाल करना होगा, क्योंकि बहुत जल्दी ये किसी के प्यार में पड़ते नहीं हैं, लेकिन अगर प्यार में पड़ गए तो फिर ये उत्तम जीवन साथी सिद्ध होते हैं। आमतौर पर वफादार होते हैं और लंबे समय तक एक ही रिश्ते में रहते हैं, निभाते हैं। अब बात करते हैं कन्या वाली महिलाओं को कैसे आकर्षित करें। तो कन्या राशि की जो महिला होती हैं बहुत बुद्धिमान होती हैं, थोड़ी सी हंसी ठिठोली करने वाली, मजाकिया किस्म की और विश्वास के पात्र होती हैं और हमेशा एक फेस पे स्माइल तो हटा के ही रखेंगी, जैसे लोग इनके पीछे ना पड़े। दिखने में अच्छी होती हैं कन्या वाली महिलाएं, लेकिन एकदम से शांत रहेंगी और संभल कर रहती हैं, सतर्क रहती हैं। अगर इन्हें आप आकर्षित करना चाहते हैं तो फिर आपको बहुत धैर्य की ज़रूरत होगी। और अगर एक बार भी वो फैसला कर ले कि हाँ आप उनके लिए ठीक हैं, तब फिर आपके लिए वो बहुत फिक्रमंद भी होंगी और बहुत भावुक प्रेमिका बन जाएंगी। हालांकि कन्या वाली महिलाएं भौतिकवादी नहीं होती हैं, लेकिन व्यवहारिक होती हैं। इन्हें गिफ्ट्स अच्छे लगते हैं, लेकिन एक बार वो रिश्ते में आने के पहले बहुत बार सोच लेती हैं और संकोच भी रहता है इन्हें, लेकिन अगर प्यार कर लिया तो उन्हें निभाएंगी और आपका हाथ कभी नहीं छोड़ेगी, साथ कभी नहीं छोड़ेगी और आपको एक उत्तम जीवन साथी की प्राप्ति होगी। उम्मीद है आपको हमारा वीडियो पसंद आ रहा होगा। प्लीज़ लाइक कर सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट बॉक्स में हमें आपका इंतज़ार रहेगा। धन्यवाद, हम फिर मिलेंगे किसी नए टॉपिक के साथ।